लाखों अभ्यर्थी, अभ्यर्थियों का भविष्य, बच्चों के बहते आंसू, कौन है जिम्मेदार?
सोशल डिस्टेंसिंग बनाने में इनका साढ़े नौ बजे टाइम खत्म हो गया।
कहीं ना कहीं हमें ऐसा लगता है कि इसमें सरकार की भी मंशा नहीं है कि बेरोजगारों को रोजगार दिया जाए।
मैं मैं अभी तक जुबान वो है फाइल्स मार दी मेरे।
बच्चे कह रहे साढ़े नौ तक यहाँ पहुँच जाना, लेकिन वो नौ तक पहुँच गए थे।
हम आज सबसे पहले जानेंगे कि आखिर टीईटी परीक्षा होती क्या है, जिसे न दे पाने के कारण बच्चे रो पड़े। यूपी टीईटी यानी उत्तर प्रदेश शिक्षक पात्रता परीक्षा उत्तर प्रदेश के स्कूलों में प्राथमिक कक्षा एक से पाँच और उच्च प्राथमिक कक्षा छह से आठ के शिक्षकों की पात्रता के लिए वर्ष में एक बार आयोजित की जाने वाली राज्य स्तरीय परीक्षा है। हर साल Uttar Pradesh basic education board U P T E T परीक्षा आयोजित करता है। यूपी टीईटी परीक्षा दो पेपरों फर्स्ट और सेकंड के दो पालियों में आयोजित की जाती है। पेपर फर्स्ट उन अभ्यर्थियों के लिए आयोजित की जाती है जो कक्षा एक से पाँच के शिक्षक बनने की योजना बनाते हैं। दूसरी ओर पेपर सेकंड उन उम्मीदवारों के लिए है जो छह से आठ कक्षा के शिक्षक बनने की योजना बनाते हैं। उम्मीदवार जो कक्षा एक से आठ के शिक्षक बनना चाहते हैं, उन्हें दोनों पेपरों में उपस्थित होना होता है। यूपी टीईटी के दोनों पेपर उसी दिन ऑफलाइन मोड में पेन एंड पेपर आधारित परीक्षणों के रूप में आयोजित किए जाते हैं। यूपी टीईटी परीक्षा उत्तीर्ण करने वाले उम्मीदवार उत्तर प्रदेश के स्कूलों में प्राथमिक या उच्च प्राथमिक स्तर के शिक्षकों के रूप में भर्ती के लिए पात्र हैं। परिणाम घोषित होने के बाद योग्य उम्मीदवार अपना यूपी टीईटी पात्रता प्रमाण पत्र प्राप्त करते हैं। बीते रविवार तेईस जनवरी को यूपी टीईटी की परीक्षा थी, जिसमें दूर दराज से बच्चे परीक्षा देने पहुंचे थे। लेकिन नोएडा के सेक्टर बारह स्थित राजकीय इंटर कॉलेज के सामने एक अलग ही नजारा देखने को मिला, जहां स्कूल के गेट के बाहर सौ से भी ज्यादा के तादाद में बच्चों को परीक्षा नहीं देने दिया गया।
जिसके बाद बच्चों ने वहां खड़े पुलिस प्रशासन से जवाब भी मांगा, लेकिन प्रशासन ने उन्हें ये कहकर मना कर दिया कि वो लेट हैं।
मैं सवा नौ बजे तक आ गया था।
टाइमिंग क्या थी?
इन्होंने बोला कि जो है कि आप लोग जो है थोड़ा लाइन में आइए। लाइन में जैसे हम लोग आए तो तब तक जो है सोशल डिस्टेंसिंग बनाने में इनका साढ़े नौ बजे टाइम खत्म हो गया, ठीक है। इससे पहले भी लोग जो एग्जाम हुआ था, हम लोग जो है दस बजे तक एंट्री हुआ था उस एग्जाम में, और वहाँ पे एंट्री हुई थी। इस वाले एग्जाम में ऐसा नहीं हुआ, ठीक है। और सारे हमारे साथ कई सारे बच्चे जो है जो है रह गए एग्जाम जाने से। और दूसरा यहाँ सी ओ भी आए थे, सचिव भी आए थे और पर्यवेक्षक नियंत्रण भी आए थे, लेकिन उन्होंने कोई एक्शन नहीं लिया। एक डेढ़ घंटा तक उन्होंने ऐसे हमारे साथ टाइम पास किया। बस मैं एक्शन ले रहा हूँ, मैं जो डिसीजन ले रहा हूँ, डी एम से बात कर रहा हूँ, लेकिन किसी ने डिसीजन नहीं लिया।
लेकिन वहीं बच्चों की माने तो वो समय से पहले वहां उपस्थित थे, जिसके बाद कोविड के चलते सोशल डिस्टेंसिंग के नियमों का पालन करवाने के चक्कर में प्रवेश होने में देरी हो गई। हालांकि इसमें बच्चों की कोई गलती नहीं थी, फिर भी बच्चों को परीक्षा में बैठने नहीं दिया गया, जिससे बच्चों में आक्रोश भी देखने को मिला है। उनका कहना है कि सरकार हमें रोजगार देना ही नहीं चाहती।
कहीं ना कहीं हमें ऐसा लगता है कि इसमें सरकार की भी मंशा नहीं है कि बेरोजगारों को रोजगार दिया जाए। इसका मैं एक कारण बताता हूँ कि ये यूपी टेट टेट जो कैंसिल किया था पहले इन्होंने, तो दरोगा भर्ती कैंसिल क्यों नहीं की? उसके भी सबूत थे, नकल तो उसमें भी हुई थी, खाली टेट में हुई थी।
अलीगढ़ में शायद एक सेंटर पकड़ा गया था जो सर्वर पूरा हैक किया हुआ।
जब कई सारे कई सारे एग्जाम्स पीछे हुए हैं, वो कैंसिल नहीं किए इन्होंने, यूपी टेट कैंसिल किया क्योंकि इन्हें भर्ती निकालनी पड़ती। और अब बच्चों को रोका गया तो इससे साफ जाहिर है कि ये सरकार रोजगार देना नहीं चाहती।
जैसा कि आप सब जानते हैं कि यूपी टीईटी की परीक्षा अट्ठाईस नवंबर दो हज़ार इक्कीस को हुई थी, जहां पेपर लीक होने की वजह से परीक्षा को रद्द कर दिया गया था, जिसके बाद इस परीक्षा को दोबारा से कराने के लिए तेईस जनवरी दो हज़ार बाईस की तारीख रखी गई थी। जिसके बाद इस परीक्षा को दोबारा से कराने के लिए तेईस जनवरी दो हज़ार बाईस की तारीख रखी गई थी। वहीं आपको ये भी बता दें कि परीक्षा को रद्द करने के पीछे पेपर व्हाट्सएप ग्रुप लीक होना बताया गया था, जिसके बाद ये फैसला लिया गया। तो वहीं ए डी जी प्रशांत कुमार ने बताया कि इस मामले में यूपी एस टी एफ ने अभी तक तेईस लोगों को गिरफ्तार किया है। गिरफ्तार किए अभियुक्तों के पास से परीक्षा पत्र की फोटोकॉपी मिली है। तो वहीं अब पेपर लीक होने पर विपक्ष ने योगी आदित्यनाथ सरकार पर तंज भी कसा।
इस बार परीक्षा के लिए अभ्यर्थियों की संख्या इक्कीस लाख से अधिक थी। यूपी टीईटी दो हज़ार इक्कीस के लिए इक्कीस लाख पैंसठ हजार एक सौ उनासी अभ्यर्थियों ने आवेदन किया था। इनमें से अठारह लाख बाईस हजार एक सौ बारह अभ्यर्थी परीक्षा में शामिल हो पाए थे। पहली पाली की यूपी टीईटी परीक्षा में तिरासी दशमलव जीरो नौ फीसदी अभ्यर्थी शामिल हुए थे। प्राथमिक स्तर की परीक्षा के लिए बारह लाख इक्यानवे हजार छह सौ सत्ताईस अभ्यर्थियों ने आवेदन किया था, जिसमें से दस लाख तिहत्तर हजार तीन सौ दो अभ्यर्थी शामिल हो सके थे। वहीं बात करें दूसरी पाली की, तो उच्च प्राथमिक स्तर की परीक्षा के लिए आठ लाख तिहत्तर हजार पाँच सौ बावन अभ्यर्थियों ने आवेदन किया था और इनमें से सात लाख अड़तालीस हजार आठ सौ दस अभ्यर्थी शामिल हुए। और वहीं अगर बात करें पिछले हुए पेपर की, तो सभी परीक्षा केंद्रों पर परीक्षा की सभी गतिविधियों की निगरानी के लिए लाइव सी सी टी वी surveillance की व्यवस्था की गई थी। इस मामले की जांच कर रही यूपी एस टी एफ ने परीक्षा नियामक प्राधिकारी समेत कुल छत्तीस आरोपियों को गिरफ्तार किया है। नोएडा में रविवार को यूपी टीईटी की परीक्षा में कई केंद्रों पर अभ्यर्थियों को प्रवेश नहीं मिला। इसको लेकर अभ्यर्थियों ने विभिन्न केंद्रों पर हंगामा किया। मामला बढ़ता देख पुलिस मौके पर पहुंची। पुलिस ने अभ्यर्थियों को समझा बुझाकर शांत किया, तो वहीं इस मामले में जिलाधिकारी को शिकायत भी दी गई। रविवार को गौतम बुद्ध नगर सहित अन्य जिलों में यूपी टीईटी परीक्षा आयोजित की गई। इसके तहत नोएडा में अलग अलग स्कूलों को परीक्षा केंद्र बनाया गया। पहली पाली की परीक्षा सुबह दस से दोपहर साढ़े बारह बजे तक की थी। अभ्यर्थी सुबह सेक्टर पच्चीस स्थित एक परीक्षा केंद्र पर पहुंचे। वहीं जानकारी के अनुसार कई अभ्यर्थियों को अंदर प्रवेश नहीं दिया गया। इससे नाराज होकर अभ्यर्थियों ने हंगामा शुरू कर दिया। अभ्यर्थियों ने बताया कि समय से पहले परीक्षा केंद्र का गेट बंद कर दिया गया था, जिसकी वजह से वो अंदर नहीं जा सके। कई अभ्यर्थियों ने आरोप लगाया कि परीक्षा केंद्र में तैनात अधिकारियों ने उन्हें एडमिट कार्ड पर अधिकारियों द्वारा अटेस्टेड नहीं होने पर और स्कूल द्वारा अटेस्टेड नहीं होने पर प्रवेश नहीं दिया। हंगामा की सूचना मिलते ही पुलिस मौके पर पहुंची। पुलिस अधिकारियों द्वारा बात करने के बाद भी परीक्षा केंद्रों में मौजूद अधिकारी अभ्यर्थियों के प्रवेश के लिए राजी नहीं हुए। पुलिस ने अभ्यर्थियों को समझा बुझाकर किसी तरह शांत किया। वहीं पुलिस का कहना है कि निर्धारित समय से देरी से पहुंचने के चलते अभ्यर्थियों को परीक्षा केंद्र पर प्रवेश नहीं दिया गया।
कई अभ्यर्थी सेक्टर सत्ताईस जिलाधिकारी कैंप कार्यालय पहुंचे। उन्होंने आरोप लगाया कि सेक्टर पच्चीस स्थित परीक्षा केंद्र के गेट को समय से पहले ही बंद कर दिया गया था, जिसकी वजह से उनकी परीक्षा छूट गई। अब उन्होंने मांग की है कि परीक्षा दोबारा कराई जाए, जिसके साथ खबर ये भी है कि कई और भी जिलों में बच्चों को परीक्षा में नहीं बैठने दिया गया। अब यहाँ देखने वाली बात तो ये है कि जब बच्चे समय के अनुसार परीक्षा केंद्रों पर उपस्थित थे और उनके पास सभी डॉक्यूमेंट्स भी थे, तो उसके बावजूद भी अभ्यर्थियों को प्रवेश क्यों नहीं मिला? कोरोना के नियमों के तहत अगर उन्हें लाइन में खड़ा करना था तो परीक्षा केंद्र ने कर्मचारियों का समुचित प्रबंध क्यों नहीं किया था? बच्चों के भविष्य से खिलवाड़ आखिर क्यों?
सोशल डिस्टेंसिंग बनाने में इनका साढ़े नौ बजे टाइम खत्म हो गया।
कहीं ना कहीं हमें ऐसा लगता है कि इसमें सरकार की भी मंशा नहीं है कि बेरोजगारों को रोजगार दिया जाए।
मैं मैं बेटे जुबान वो है फाइल्स मार दी मेरे।
बच्चे कह रहे साढ़े नौ तक यहाँ पहुँच जाना, लेकिन वो नौ तक पहुँच गए थे।
डॉक्यूमेंटेशन पूरे नहीं उनके।
बताएंगे।